2019 में जब भारत सरकार ने जमू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाया था तब उसके ठीक एक साल बाद यानि 2020 में गलवान घाटी ने भारत और चीन के बीच एक जड़प पुल थी इस जड़प के उने कई पीचे का कारण ये बताया जाता है कि गलवान नदी के एक सीरे पर भारतिये सैनिकों ने अस्थाई पुल बनाने का फैसला लिया था जैसे इस फैसले के बारे में चीन को पता चला चीन ने इस शेत्र में अवेद रूप से बुनियादी धाचे का निर्मान करवाना शुरू कर दिया था और साथ इस शेत्र में चीन ने धीरे धीरे अपने सैनिकों की संध्या बढ़ानी शुरू कर दी थी इस जड़प में चीन के 38 सैनिक मारे गए थे और भारत के करीब 20 जवान शहीद हो गए थे और ये जड़प दौनों देशों के बीच 40 साल बाद हुई थी कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने के मामले में 11 दिसंबर को सुप्रीम कोट ने सुनवाई करते हुए सरकार के फैसले को बरकरार रखा और कहा अनुच्छे 370 हमेशा से एक स्थाई प्रावाधान था और जमू कश्मीर का एक जरूरी हिस्सा है और इसका उद्देश्य जमू कश्मीर का भारत के साथ एक ही करन करना था ना कि अलग करना सुप्रीम कोट के इस फैसले पर चीन का बयान सामने आता है चीन ने कहा वो कोट के इस फैसले से खुश नहीं है और नहीं भारत के इस फैसले को कभी स्विकार करेगा चीन के विदेश मंत्राले की प्रवक्ता बाउन नेंग ने कहा भारत चीन बॉडर का पश्चिम हिस्सा हमेशा से चीन का था और चीन का ही रहेगा जब भारत सरकार ने 2019 में 5 अगस्त को जमु कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाया था और राज्ये को दो हिस्सों में बाट दिया था जमु कश्मीर और लदाग तब भी चीन ने इस फैसले का विरूद किया था चीन ने कहा था कि भारत की ओड से लिया गया ये फैसला हम कभी सुईकार नहीं करेंगे और हम लदाग को अलग केंदर शासत प्रदेश बनाने के खिलाफ है बता दे इससे पहले मंगलवार को चीन के विदेश मंत्राले की प्रवक्ता माउ निंग ने कश्मीर के मसले पर कहा था कि भारत और पाकिस्तान के बीच लंबे समय से ये विवात चला रहा है इसे शान्ती पून तरीके से UNSC के प्रस्तावों के जरिये सुलजाया जा सकता है जिससे शेत्र में शान्ती और स्थिर्था बनी रहेगी लेकिन इस बीच एक बड़ा सवाल उठता है आर्टिकल 370 पर आये फैसले से पाकिस्तान के बाद आखिर चीन क्यों बॉक ला गया क्या चीन और पाकिस्तान मिले हुए हैं या फिर चीन और पाकिस्तान मिलकर कोई साजश रचना चाहते हैं बाकि देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहेए दिन नगरी न्यूस शुक्रिया